जाओ और वहाँ पंक्ती में सबसे पीछे अपना स्थान ग्रेंड करो तुमसे पूर्व जो छात्राएं हैं तुमसे पहले मुझे इनकी परिक्षा लेनी है किन्तो सूर्य देव मेरे पास मात्रा अरुमान जब तक तुमारा समय नहीं आता अपने स्थान पर जाकर प्रतीक्षा करो मेरा समय आने तक तो ये स्थम्ब अंधिकार में ही डूप जाएगा और सूर्य देव के विश्राम का समय हो जाएगा क्या करूँ मैं अब तो मावपुत्र प्रणाम सूर्य देव प्रणाम अरुन देव बालक तुम मेरे सिष्ष क्यों बनना चाहते मेरे पिता जी जाते थे कि उनका पुत्र आप जैसे महान विद्वन से शिक्षा ग्रहन करे तो तुम यहां अपने पिता की इच्छा पूर्ण करने आये हो जी पुत्र अपने पिता से छमा प्राथना के साथ कहना वो तुम्हें किसी और गुरू के पास बेजिये अब तुम यहां से जा सकते हो इसने ऐसा क्या कह दिया जो इसका चायन नहीं हुआ मुझे भी तो मा और पिता श्री नहीं भेजा है हनुमान जब तक तुम्हारा समय नहीं आता अपने स्थान पर जाकर प्रतीक्षा करो जी कहीं सूर्य देव के विश्राम का समय नहीं चाये कि सूर्य देव ऐसा क्यों गर रहे देवादी देव केदी हनुमान को आज उसके गुरुदेव नहीं मिले तो वे नारायन के नर अवतार में उनकी सहयता कैसे करेंगे थेरे रखे देव सूर्य देव की कठोरता अकारण नहीं है उनकी इस कठोरता से ही अनुमान को कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा अच्छाने क्या होगा अनुमान का बच अन्द में अल्प अब काश शीन है महाकाल संब प्रकाश अनुमत रिदय में छाया शंशय अपुर्ण रहनां का आशय शेश रूप में उन्हें अपनाए तब दूर यो भी इस कम पर जाए गुरू की पासे रहनावन्चित हो रहे है हनुमत जिन्चित मित्र हनुमान क्या तुम भी यहां शेक्षाग्राइन करने सूरदेव के पास आए हो अरे मित्र जयन तुम भी यहां मैं भी यहां सूर्यदेव के पास शिक्षाग्रेहन करने ही आया हूँ इतने जात्रों को निराश होकर लोटना पड़ रहा है हे प्रभू सूर्यदेव मुझे स्विकार कर ले अपने शिश्य के रूप में हनुमान तुम ने प्रभू सब तो लोट लोट कर जा रहे हैं इनके माता पिता भे निराश हो जाएंगे अपने पुत्र की असफलता देखकर कई मेरे भी नहीं नहीं है प्रभू मुझे गुरुदेव मिल जाएं जैसे धर्दी पर मेरे मित्रों को मिले हैं प्रभू मुझे लगता है कि अवश्य मिल जाएंगे सूर्य देव को अपना गुरुदेव बना पाना सहज नहीं है मित्र यदि वो तुमसे कुछ ग्यान ले लेता तो उसे आवश्य सफलता मिल जाती क्या हुआ ये कैसी द्वानी थी मुझे लगता है ये किसी हिंसक पश्यू की द्वानी थी निकटी घनेवन है ना मुझे तो लगता है वहां कोई हिंसक पश्यू आ गया है मालकों सुर्यास्त होने वाला है अंदकार घिरने से पूर भी तुम सभी को अपने घर लोट जाना चाहिए जो आ गया गुरुदेव चलो मित्रो चलते हैं चलो चलो मित्रो अब तुम आउप्पुत्र प्रेनाम सूर्यदेव प्रेनाम अरुन्देव गव मुझे ये बताओ कि तुम मुझे अपना गुरु क्यों बनाना चाहते हैं वो इसलिए सूर्यदेव क्योंकि एक तो मैं आपके सहायक का पुत्र हूँ और दूसरा कि आपसे शिक्षा पाना मेरे लिए गर्व की बात है पुत्र शिश्य को भी इस योग्य होना चाहिए कि गुरुदेव के लिए भी गर्व की बात हो उचित होगा कि तुम घर को लोट चाओ आज चर्य है अरुन देव के पुत्रों को भी मना कर दिया इनोंने तो अब तुम आप पुत्र कर बात है अब तो कुछी क्शंशेश है मेरा समय आने से पूर वही ये काल्स्ता मंदकार में हो जाएगा पुत्र हनुमान स्मरन रहे तुमारे पास गुरु देव को ढूने के लिए अल्प समय हिशेश है तुरियास से बुर्गी तुम्हें गुरु देव को ढूनकर उन्हें स्वेम को शिश्य के रूप में विहन करने के लिए पनाना होगा तुम कैसे आ गए हनुमान मैंने तुम से कहा था न अपना समय आने तक प्रतीक्षा करो शमा करें देव मुझे प्रतीक्षा करने में कोई आपती नहीं है किन्तु मुझे आज ही आपके विश्राम स्थल पर जाने से पूर वही गुरु देख्षा प्राप्त करनी है अनुमान मैं अपने अन्य शिष्चों के साथ अन्याय नहीं कर सकता वो तुम से पहले आये तो उन्हें छोड़कर मैं पहले तुमें दिख्षा कैसे दे सकता हूँ तेव गुरु ने बताया था यदि आज ही मुझे गुरु नहीं मिले तो मैं पूर्ण जीवन भर बिना गुरु के ही रह जाऊँगा और गुरु के बिना तो जीवन अपूर्ण रहता है और फिर मैं उनसे भी नहीं मिल पाऊंगा जिनका कारे करने के लिए मेरा जन्म हुआ है इसलिए मेरी आपसे करवत प्रातना है कि आप अन्य चातरों से पूर्ः मुझे गुरुदीक्षा दे तो मुझ तक पहुँचने के पूर्वी अपनी परिक्षा में अनुतीन हो गए परिक्षा, अनुदीन, यह कैसी परिक्षा थी? परथम परिक्षा तुम्हारे धहरे रखने और आज्या मानने की थी हनुमान किन्तु तुमने तो अपना धहरे खो दिया मेरे आदेश की अवग्या की ऐसे छात्र मेरे शिश्य कदापी नहीं हो सकते ऐसा मत कहिए देव मुझे एक शमा कहर दीजे, मचसे भूल हो गई भूल नहीं, महा भूल की है तुमने अन्य छात्रों की, तुम्हें चिंता ही नहीं है तुम उनसे अनुवाती भी ले सकते थे इतना भी नहीं हो सका तुमसे तुमने कितने भी बड़े-बड़े कारे किये कितने ही विशिष्ट और देवे बालक हो थे किन तु मेरी दृष्टी में सब एक समान है मैं कभी किसी के साथ पक्षपात नहीं करता राजा हो या रंक, आस्तिक हो या नास्तिक राजभवन हो या कुटिया पेरी रश्मिया सब को एक समान रूप से प्रकाशित करें मेरे लिए यहां आए सभी छात्र समान हैं तिर वो राजपुद्र, देवपुद्र या रिशीपुद्र एक अच्छे शिष्षे के लिए सैयमी और धैरवान होना अती आवजशक है फिन्तु तुमने तो अपना सैयमी खो दिया इसलिए मैं तुमें अपने शिष्षे के रूप में स्विकार नहीं कर सकता नहीं कर सकता मैं तुमने शिष्षे के लिए यदि आज हनुमान को गुरुदेव नहीं मिल तो उसका कारण मैं हूँ मैं हनुमान को छोड़ कर स्वर्व नहीं जाती तो समय रहते उसकी कुणली देख लेती और फिर हनुमान को परियाप समय मिल जाता योग यो गुरु ढूनने के लिए नहीं अंजना तुमसे अधिक दोश मेरा है मैं अपने कारियों में इतना व्यस्त हो गया कि मुझे अपने पुत्र के शिक्षा का ध्यानी नहीं रहा माता पिता का उत्तर दायत वह होता है कि कोई भी व्यस्तता हो समय रहते अपनी संतान के भविश्य को सवारने के लिए उसके लिए समुचित शिक्षा दीक्षा की व्यवस्था करे आज हमारे पुत्र के समक्ष ये संकट उत्पन हुआ कि यदि सूर्यदेव ने उसे शिश्र के रूप में सुईकार नहीं किया तो वो कभी भी पूर्णता प्राप्त नहीं कर पाएगा प्रप्ताश की सुर्य लेते परीक्षा येही है वीधी की इच्छा शिश्रोप में अश्विकार किया हनुमत को गुण बाठ दिया नियती का है विधान विशमता में वलता क्यान सुर्यदेव शिक्षा का दान विनम्रविन दिया इमान की शिक्षा आरम होने का योग कल संध्या तक का ही है यदि शीग्र ही इनको गुरु ना मिली ये आजीवन बिना गुरु के रिजाए गुरु के शिक्षा के बिना ये उनसे भी नहीं मिल पाएंगे जिनके लिए पाचनू मुझे ख्षामा कर दीचे देव मैं अपने भूल स्विखार करता हूं मैं अपने समय आने की प्रतीक्षा कर लूँगा किन्तों इस प्रकार मुझे अस्विकार्मत कीजे मुझे एक अपसर देदीजे सूर्य देव एक अपसर देदीजे आज यह दी आपने मुझे गुरु दीक्षा नहीं दी तो मैं जीवन भर बिना गुरु के रह जाओंगा बिना गुरु ग्यान के मैं अपूर्ण रह जाओंगा अब तो बहुत कम समय बचा है करें इन्हीं सब बातों में अनुमान को गुरु देव के प्राप्त होने का समय न व्यतीत हो जाए समय तो व्यतीत होता ही जा रहा है और कुछी समय में सूर्य भी अस्थ होने वाला है अंदिकार होने से पूर्व ही हमें इस वन शेत्र से निकलना होगा चलो शीग्र मित्रो अपनी गती बढ़ाओ मुझे संकट का अभास हो रहा है जो हमारी और ही बढ़ रहा है शीग्र चलो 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 यह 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 से जहां भी जहां भी कोई बालक मिले उसका अभारन कर लो जो तुम्हे रोकने आए उसका वुद कर दो आज सुवेरू का बालक है हमारा लक्ष चलो शीक्षा के आभाव में ऐसे दूटियां तो होती है गुरुदेव मैं आपसे शिक्षा प्राप करने के लिए ही तो आया हूँ कि इस प्रागार दूटियां ना हो मुझ पर क्रिपभा कर दीजे दे ठीक है नुमार मैं तुमें एक अफसर और दूँगा इन तु तुम्या कानोशासर नहीं तोड सकते तो मैं अपने समय पर ही आगया ना हूँ मुझ पर क्रिपभा करने के लिए धन्ने बात देव पर क्रिपभा कर दूँगा ना जाने आथ सूर्य देव के विश्राम्स धर्की और जाने से पूर्व मेरा अफसर आभी पाएगा या नहीं मुझे ये सब आगया प्रात होगा या नहीं कि कि